हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रदीप सहगल और आप देख रहे हैं Sportskeeda Cricket. दरअसल आईपीएल का मिनी ऑक्शन खत्म हो चुका है और अब SportsKeeda जो है वो आपको एक एक करके सभी फ्रेंचाइजियों के स्क्वाड के बारे में बता रहा है कि किस टीम का स्क्वाड जो है वो कितना मजबूत दिखाई दे रहा है। तो अब हम बात करेंगे RCB की टीम की। यह टीम अभी तक एक बार भी आईपीएल का खिताब नहीं जीत पाई है। हालांकि यह आईपीएल की इकलौती फ्रेंचाइजी है जो तीन तीन बार आईपीएल के फाइनल में तो पहुंची है, लेकिन यह टीम खिताब से दूर ही रही है। लेकिन अब इस बार के मिनी ऑक्शन में RCB की टीम ने कुछ ऐसे धांसू खिलाड़ियों को अपनी टीम के साथ जोड़ा है जो शायद इस टीम का सपना पूरा कर सकते हैं और पहली बार RCB की टीम को आईपीएल का चैंपियन बना सकते हैं। चलिए आपको बताते हैं कौन-कौन से खिलाड़ियों को RCB ने अपने साथ जोड़ा है और कैसी दिख रही है इस बार RCB की टीम। लेकिन उससे पहले कर लीजिए एक छोटा सा काम। काम आपको क्या करना है, आपको Sportskeeda Cricket के यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज को सब्सक्राइब और लाइक कर लेना है ताकि खेल जगत की लेटेस्ट अपडेट्स आपको सबसे तेज और सबसे पहले मिल सके। तो हम बात कर रहे थे आईपीएल मिनी ऑक्शन के बाद कैसी दिखती है RCB की टीम। दरअसल इस टीम की बल्लेबाजी तो हमेशा से ही इस टीम का मजबूत पक्ष रही है, लेकिन कई बार इस टीम की कमजोर गेंदबाजी की वजह से इस टीम को हार का सामना करना पड़ता है। लेकिन इस बार आईपीएल के मिनी ऑक्शन में RCB ने अपनी कमजोरियों को पीछे छोड़ने का पूरी तरह से मन बना लिया था, इसीलिए इस बार के मिनी ऑक्शन में उन्होंने कई धांसू खिलाड़ियों को अपने साथ जोड़ा है। और इस टीम में एक खिलाड़ी तो ऐसा भी है जिसने छह गेंदों पर छह छक्के भी लगाए हैं और पच्चीस गेंदों में सेंचुरी भी लगाई है। उस खिलाड़ी के बारे में भी बताएंगे आपको और RCB के पूरे स्क्वाड के बारे में भी हम आपको बताने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं किन-किन खिलाड़ियों को इस बार RCB की टीम ने खरीदा है। इसमें सबसे ऊपर नाम आता है बल्लेबाजों में Will Jacks का। Will Jacks को RCB की टीम ने खरीदा है तीन करोड़ बीस लाख रुपए खर्च करके। दरअसल कहने को तो ये बल्लेबाज हैं लेकिन गेंदबाजी भी कर लेते हैं। हाल ही में इन्होंने अपने इंटरनेशनल क्रिकेट में डेब्यू किया था और इंटरनेशनल क्रिकेट में डेब्यू करते ही इन्होंने पाकिस्तान की टीम के पसीने छुड़ा दिए थे अपनी गेंदबाजी से। इन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ टेस्ट में छह विकेट चटकाए थे। चलिए ये तो बात हुई Will Jacks की। अब करते हैं आगे ऑलराउंडर्स की बात। इस बार RCB की टीम ने Sonu Yadav के तौर पर एक भारतीय ऑलराउंडर को जोड़ा है और वो भी सिर्फ बीस लाख रुपए में। वहीं अगर हम बात करें गेंदबाजों की तो इस बार RCB की टीम ने इंग्लैंड के ही तेज गेंदबाज Reece Topley को अपने साथ जोड़ दिया है एक करोड़ नब्बे लाख रुपए में। इसके अलावा Himanshu Sharma जो कि एक भारतीय गेंदबाज हैं, उन्हें बीस लाख रुपए में RCB ने अपने साथ जोड़ा है। इसके अलावा Manoj Bhandage को भी RCB की टीम ने अपने साथ जोड़ा है बीस लाख रुपए में। Avinash Singh को RCB ने अपने साथ साठ लाख रुपए में जोड़ा है, तो वहीं Rajan Kumar को सत्तर लाख रुपए खर्च करके RCB ने अपने बेड़े में शामिल किया है। तो चलिए वो खिलाड़ी तो आपने देख लिए जिन्हें RCB ने आईपीएल के मिनी ऑक्शन में खरीदा है। इनमें Will Jacks और Reece Topley पर सभी की निगाहें रहने वाली हैं और Will Jacks जो है वो तेज तरार बल्लेबाजी करने के लिए जाने जाते हैं। लेकिन अब उन खिलाड़ियों पर भी नजर डाल लेते हैं जिन्हें इस मिनी ऑक्शन से पहले RCB की टीम ने रिटेन किया था, क्योंकि उन खिलाड़ियों के बारे में भी जानना बेहद जरूरी है। तो हम जानते ही हैं कि RCB की टीम ने जिन खिलाड़ियों को रिटेन किया था उसमें सबसे ऊपर नाम है विराट कोहली का। इसके अलावा अगर बल्लेबाजों की बात करें तो सुयश प्रभुदेसाई को भी यहां पर रिटेन किया था RCB ने। फाफ डुप्लेसिस और रजत पाटीदार को भी RCB ने रिटेन किया था। विकेट कीपर्स की बात करें तो अनुज रावत, फिन एलन और दिनेश कार्तिक को रिटेन किया था RCB ने। ऑलराउंडर्स की बात करें तो Glenn Maxwell, David Willey, Mahipal Lomror, Shahbaz Ahmed और वानिंदु हसरंगा इस टीम के साथ मौजूद हैं। वहीं गेंदबाजों की बात करें तो गेंदबाजों में मोहम्मद सिराज, कर्ण शर्मा, सिद्धार्थ कौल, जोश हेजलवुड, हर्षल पटेल और आकाशदीप। तो आप देख सकते हैं कि पहले से ही RCB की टीम जो थी वो काफी मजबूत नजर आ रही थी, लेकिन अब Will Jacks और Reece Topley के आने के बाद ये टीम जो है वो और ज्यादा मजबूत हो गई है, और ज्यादा दमदार हो गई है, और ज्यादा शानदार हो गई है। तो ऐसे में अब ये देखना दिलचस्प होगा कि क्या अगले साल होने वाले आईपीएल में RCB की टीम का सपना पूरा हो पाता है, क्या ये टीम पहली बार आईपीएल का खिताब जीत पाती है। दोस्तों वैसे आपको क्या लगता है, क्या RCB की टीम अगले साल यानी कि IPL 2023 की चैंपियन बन सकती है? क्या ये टीम अगली बार आईपीएल का खिताब जीत सकती है? कमेंट करके अपनी राय हमें जरूर बताएं और हमें पूरी उम्मीद है कि आपको हमारा वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो SportsKeeda Cricket के यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज को सब्सक्राइब और लाइक कर लीजिए ताकि खेल जगत की लेटेस्ट अपडेट्स आपको सबसे तेज और सबसे पहले मिल सके। तो अपने दोस्त प्रदीप सहगल को दीजिए इजाजत, फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय, टेक केयर।